लास्ट टाइम दो चीज़ें हमारी थी जो नहीं चल रही थी।
जी।
एक ईमेल टू केस का था जो जो कि अ, वो नहीं चल रहे थे, सेट नहीं हो रहा है वो, क्योंकि ईमेल ही नहीं आ रहा salesforce में और वहाँ पे वेरीफाई का ऑप्शन भी नहीं आ रहा।
जी। जी।
दूसरी चीज़ कि जब हम केस असाइनमेंट रूल चला रहे थे
हम्म,
तो वो ईमेल तो आ रही थी बट वो दूसरी ईमेल आ रही थी,
जी।
है ना।
हम्म,
तो ये दोनों चीज़ें जो है करके देखनी है, देखोगे और पता चलेगा कि क्या इश्यू है उसमें, और वो चीज़ बताओगे।
जी भैया।
ठीक है।
जी। हम्म,
आज जो हम देखने वाले हैं वो मेनली है बिजनेस आवर्स क्या होता है और केस एस्केलेशन रूल्स क्या होते हैं।
जी।
बिजनेस आवर्स बेसिकली इसको ऐसे समझो कि किसी भी कंपनी की जो वर्किंग आवर्स होती है उसको हम बिजनेस आवर्स बोलते हैं। ठीक है। कोई भी कंपनी है, अगर उसके जो भी वर्किंग आवर्स हैं, जैसे कि किसी किसी कंपनी के वर्किंग आवर्स होते हैं नाइन टू सिक्स, किसी किसी कंपनी का वर्किंग आवर्स होता है वन टू नाइन। ठीक है। और जो कंपनी एक्चुअल में कई कंट्रीज में होती है तो उनका क्या होता है, उनके जो वर्किंग आवर्स होते हैं, उनके वर्किंग आवर्स होते हैं कि अ, कुछ लोग नाइन टू सिक्स काम करेंगे, कुछ लोग वन टू नाइन काम करेंगे, कुछ लोग सिक्स टू नाइन काम करेंगे। तो उनके जो वर्किंग आवर्स होते हैं वो ऐसे होते हैं, मतलब उसमें कई सारे एम्प्लॉयज़ होते हैं और वो सारे एम्प्लॉयज़ शिफ्ट में काम करते हैं कि आप अ, ठीक है कि ये लोग हम्म, सुबह नौ से शाम के छः बजे तक काम करेंगे इंडिया टाइम में। कुछ लोग दोपहर के एक बजे से रात के नौ बजे तक काम करेंगे इंडिया टाइम में। कुछ लोग रात के छः बजे से हम्म, जो है, रात के नौ बजे से सुबह छः बजे तक काम करेंगे इंडिया टाइम में। तो ये एक जो है प्रॉपर उनका हर कंपनी का, मतलब जो बड़ी कंपनीज होती हैं जिनका अलग अलग कंट्रीज में ऑफिसेस वगैरह होता है, तो उसका एक ये होता है, उस चीज़ पे काम चलती है।
जी।
तो वही है salesforce का भी है कि salesforce भी बिजनेस आवर्स देता है ऑप्शंस कि आप बिजनेस आवर्स अपने क्रिएट कर सकते हो। ठीक है।
हम्म, हम्म,
और जरूरी नहीं है कि आप एक ही बिजनेस आवर क्रिएट करो, आप एक से ज़्यादा बिजनेस आवर्स भी क्रिएट कर सकते हो। तो जैसे कि हमने डिस्कस किया कि नाइन ए एम से six P M I S T, ये कोई कम कोई भी मतलब मोस्टली जो आई इंडिया की कंपनी होती है वो ऐसे काम करती है नाइन टू सिक्स या फिर टेन टू फाइव या टेन टू सिक्स, कभी कभी टेन टू सेवन भी काम करती हैं।
जी।
तो वो डिपेंड करता है कि आप किसी का जो है कोई भी जो कंपनी है उसका क्या वर्किंग है, वो उसके जो क्लाइंट्स हैं वो कैसे काम करते हैं, तो वो ऐसे होता है। ठीक है। तो ये कुछ वर्किंग आवर्स हैं मोस्टली जो है ये आप ऐसे होते हैं कि वन nine nine P M I S T to six A M I S T.
जी।
तो वो ऐसे कुछ वर्किंग आवर्स हमारे होते हैं, ठीक है। तो हम अब इनका यूज़ क्या है, हम इनको क्यों पढ़ रहे हैं अभी, क्योंकि अ, हमारा क्या लेना देना है और अचानक से केस पढ़ते पढ़ते वर्किंग आवर्स का कहाँ पे आ गए। तो उससे पहले हम salesforce में चलते हैं और यहाँ पे जो हमारा सेटअप है उसको देखते हैं कि सेटअप में क्या है। और यहाँ पे सेटअप में सर्च करेंगे बिजनेस आवर्स। तो यहाँ पे कंपनी सेटिंग्स के अंदर बिजनेस आवर्स करके आ जाएगा और यहाँ पे बिजनेस आवर्स में पहले से ही एक डिफॉल्ट बिजनेस आवर्स आपका है जो कि एक्टिव है, ठीक है।
हम्म,
इसको अगर देखोगे तो ये बाय डिफॉल्ट ट्वेंटी फोर आवर्स का दे रखा है, ठीक है।
जी। हम्म,
और उसके अंदर फिर हॉलीडेज वगैरह भी ऐड कर सकते हो, जो कंपनी की हॉलीडे हो या फिर जो गवर्नमेंट हॉलीडेज हो या फिर कुछ एक्स्ट्रा हॉलीडेज है तो यहाँ पे ऐड कर सकते हो,
जी।
ठीक है। तो अगर हम बात करें कि हमारे पास बिजनेस आवर्स हैं जो, और यहाँ पे वापस फिर से जाएं बिजनेस आवर्स में, तो ये डिफॉल्ट है। हमें अगर नया क्रिएट करना हो तो हम न्यू बिजनेस आवर्स क्रिएट करेंगे और इसको बोलेंगे कि हम लेट से हमने इसको बोल दिया panther schools. ये बोल रहा है कि use default business hours, use these business hours as default. मतलब अगर इसको चेक कर दोगे तो बाय डिफॉल्ट ये बिजनेस आवर यूज होगा, ठीक है।
जी। हम्म,
हम कह देंगे हाँ इसको हमें डिफॉल्ट करना है। एक्टिव है, यस। टाइम जोन क्या होगा? टाइम जोन बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ पे हम टाइम डिफाइन करेंगे। तो हमारे केस में टाइम जोन है जी एम टी, इंडिया का टाइम जोन होता है G M T five plus thirty.
जी।
So G M T five plus thirty, ये five thirty Indian standard time, Asia Kolkata, ठीक है।
हम्म,
हम इसको लेते हैं एशिया कोलकाता का, कोलंबो श्रीलंका का है, एशिया कोलकाता हमारा है, ठीक है।
जी।
तो हम इसको लेते हैं। ट्वेंटी फोर आवर्स हमारा नहीं है टाइम जोन, तो हम ट्वेंटी फोर आवर्स का नहीं देंगे। हम उनको बोलेंगे हमारा जो संडे है कैसे होगा, zero zero A M, zero zero A M Sunday को कोई काम नहीं होता है और सैटरडे को भी कोई काम नहीं होता है। ये हमारे बिजनेस आवर्स हो गए। मंडे को हम बोलेंगे nine A M to six P M, ये बोलेंगे हम। ये हमारा चलेगा बाकी उस पर, बाकी पाँच दिन जो है हमारे, ठीक है। और ये यहाँ पे कॉपी पेस्ट हो जाएगा। और इसका भी ये हमने एक बना दिया, इसको सेव कर दिया। बहुत सिंपल सा है, कुछ वो नहीं है, ठीक है। ये देखो एक्टिव हो गया, डिफॉल्ट अब हमारा ये हो गया क्योंकि हमने इसको चेक कर दिया था, ठीक है।
जी। हम्म।
और दूसरी चीज़ ये है कि अगर हम केस ऑब्जेक्ट पे जाएं, ये मेनली बिजनेस आवर्स हमारा केस से रिलेटेड होता है मेनली।
तो अगर हम केस ऑब्जेक्ट पे जाएं और यहाँ पे हम जाके पेज लेआउट्स पे जाएं और कोई भी हमारा जो लेआउट है उसको एडिट करें, मेन जो लेआउट होता है, इस पे एक फील्ड होती है बिजनेस आवर्स करके, ये होती है एक फील्ड बिजनेस आवर्स, ठीक है, जो कि लुकअप होती है। बिजनेस आवर्स एक ऑब्जेक्ट होता है, उसके अंदर लुकअप होती है, ठीक है।
जी।
तो वो हमारा केस के अंदर एक फील्ड होती है, के, केस के अंदर ही होती है बिजनेस आवर्स फील्ड्स, ठीक है। अब इसका क्या यूसेज है, कैसा है, वो अभी हम थोड़ी देर में डिस्कस करेंगे तो पूरा क्लियर हो जाएगा। तो ये एक हमारा ये हो गया, इसको सेव कर लेते हैं। तो ये हमारा था बिजनेस आवर्स, यहाँ पे क्लियर हो गया। बाकी वही सेम चीज, अगर आ, मतलब सेटअप पे जाके बिजनेस आवर्स पे जाओ, ओपन करो, और जैसे कि इसमें हॉलीडेज ऐड कर सकते हो कि ऐड और remove, sorry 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 cancel किया। जब बिजनेस आवर डिटेल ओपन करोगे, organisation business hours panther schools है, ये उसकी टाइमिंग है, ठीक है।
जी।
और संडे को ट्वेंटी फोर आवर्स, इसको ट्वेंटी फोर आवर्स दे दिया है। अच्छा, कुछ तो गड़बड़ है, इसको एडिट करना पड़ेगा। अ, ये होगा बारह एम से बारह एम, ये होगा बारह एम से बारह ए एम, ओके, बारह से बारह एम देखते हैं। ट्वेंटी फोर आवर्स अगर नहीं लेता है तो ठीक है, अगर लेता है तो कोई बात नहीं। आ, ये क्यों ले रहा है ट्वेंटी फोर आवर्स, इसको नहीं लेना। अच्छा सॉरी,
बारह से बारह उठा।
बारह से बारह की ज़रूरत ही नहीं है इसको, इसको देने की ही ज़रूरत नहीं है, ठीक है। हाँ, इसको हमें देने की ज़रूरत है, no hours, Sunday Saturday Sunday off, ठीक है,
जी।
इसलिए नो आवर्स दे दिया। अब हम आते हैं हॉलीडेज पे। हॉलीडेज बेसिकली ये कंपनी के हॉलीडे हो सकते हैं, ये गवर्नमेंट हॉलीडे हो सक हॉलीडे हो सकते हैं। इसमें ऐड करना पड़ेगा। कहाँ पे ऐड करोगे? इसी में कंपनी सेटिंग्स के अंदर एक होता है हॉलीडेज,
जी।
इस पे जाके ऐड कर सकते हो। तो जैसे ये आया हॉलीडेज आ गया ना, इसमें न्यू पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे हॉलीडे नेम आया।
हम्म।
लेट्स से कि जैसे हमने कह दिया इंडिपेंडेंस डे, इंडिपेंडेंस डे, और किस दिन होता है सबको पता है कि पंद्रह अगस्त को होता है, ठीक।
जी।
ऑल डे होगा, रिकरिंग हॉलीडे है, recurring holiday yearly on every fifteen August, ठीक है, क्योंकि ये हर साल आएगा ना पंद्रह अगस्त को,
जी। हाँ जी।
तो इसीलिए इसको रिकरिंग कर दिया है। तो क्या होगा कि मैं बार बार बनाना नहीं पड़ेगा, ठीक है। तो ये इसको सेव कर दिया, ये हमारा एक हॉलीडे हो गया। अब ये कह रहा है कि इस हॉलीडे को किस बिजनेस आवर्स में ऐड करना है, ठीक, वो कर सकते हो। दूसरा जैसे कि लेट से फॉर एग्जांपल ये इंडिपेंडेंस डे आया जो कि ये रिकरिंग बता रहा है, लेकिन अगर हम कोई और बन, बनाए, जैसे कि दीपावली, ठीक है। अगर हम अपने दीपावली की बात करें तो ये इसकी डेट चेंज होती रहती है,
हम्म जी।
तो ये रिकरिंग नहीं होगा,
हम्म,
ठीक है, इसलिए यहाँ पे इसको रिकरिंग नहीं बनाएंगे। बट अगर हम इंडिपेंडेंस डे की बात करें या फिर हम रिपब्लिक डे की बात करें तो वो जो है रिकरिंग हो गया और सेम डे पे ही आते हैं, तो वो चीज़ हो जाती है इसमें। जैसे अक्टूबर दो है वो भी सेम डे पे आता है, अक्टूबर फोर्थ, अक्टूबर दो हो गया, दिसंबर फोर्टीन हो गया जो कि हमारा अ, बसंत पंचमी और अ, क्या बोलते हैं उसको, पुलवामा अटैक के उसमें माना जाता है, तो वो चीज़ वहाँ पे हम कर सकते हैं क्योंकि वो भी रिकरिंग उसमें आता है।
जी।
ठीक है, तो वो चीज़ हम इसमें डाल सकते हैं हॉलीडेज में। वापस आते हैं Business Hours में। Business Hours के अंदर हमें अगर हॉलीडे, क्योंकि हमें बताना पड़ेगा कि कौन से Business Hours के अंदर कौन सी हॉलीडे आ रही हैं, क्योंकि इंडिया की हॉलीडे अलग होंगी, यूएस की अलग होंगी, यूके की अलग होंगी।
हम्म जी। हाँ जी।
तो जब Business Hours के अंदर जाके ऐड और रिमूव करोगे तो यहाँ पे तुम्हारा अवेलेबल हॉलीडे दिख जाएगा, और यहाँ पे सिलेक्टेड से, सॉरी अवेलेबल से सिलेक्टेड भेजोगे तो हो जाएगा। तो ये जो है हमारा हॉलीडे का हो गया, ठीक, Business Hours का हो गया।
जी।
अब हम Business Hours का यूज क्या होता है, उस Business Hours को यूज करने से पहले हम ये देखेंगे कि case escalation क्या होता है,
जी।
ठीक है, क्योंकि case escalation जब हम पढ़ेंगे उसके बाद हमें Business Hours का यूज समझ में आ जाएगा।
हम्म,
उसके लिए हमें लूसिड चार्ट ओपन करना, लूसिड चार्ट नहीं, ड्रॉ डॉट आईओ ओपन करना पड़ेगा, ड्रॉ डॉट आईओ, ठीक है। इसमें हमें ये ये ओपन करना पड़ेगा। ये किसका है, ये फ्लो का है, तो हम इसको ओपन करेंगे, ओपन फ्रॉम गूगल ड्राइव। हमारा जो फोल्डर है उस फोल्डर के अंदर हम जाके एडमिन डायग्राम्स, और हमें ओपन करना है केस मैनेजमेंट का, तो ये हम ओपन कर लेंगे, open in this, open in this window, ठीक है। तो ये हमारा case escalation रूल का है, ठीक।
जी।
अब case escalation क्या होता है कि अब हमारा एक, हर एक कंपनी का एक वो होता है, एसएलए होता है, कुछ सर्विस लेवल एग्रीमेंट, ठीक है। हम अगर case escalation की बात करें तो हर एक कंपनी का एक एसएलए होता है, ठीक है। एसएलए उसको हम बोलते हैं service level agreement, service level agreement बोलते हैं उसको। अब ये एसएलए होता क्या है वो हर एक कंपनी अपना डिफाइन करेगी। एसएलए का मतलब होता है कि जब भी हमारे पास कोई केस आएगा, ठीक है, एसएलए जो होता है वो रिलेटेड होता है या तो केस से, या तो केस को कह दो सर्विस रिक्वेस्ट, एसआर बोलते हैं इसको, सर्विस रिक्वेस्ट, इसको इंक्वायरी कह दो।
हम्म,
हर एक इसका एक एसएलए होता है, ठीक है, कि इनका एसएलए होता है। अब जैसे केस में अगर हम बात करें तो केस में प्रायोरिटी के बेस पे हम एसएलए डिजाइन कर सकते हैं, या फिर हम केस में ही केस में ही हम priority plus status plus subject में कुछ कीवर्ड्स इनके बेस पे डिसाइड कर सकते हैं। ठीक है, तो ये चीज़ हम उस पे कर सकते हैं, हमारा जो भी है केस की प्रायोरिटी का ये हम कर सकते हैं।
जी।
ठीक है, ये मतलब एसएलए ऐसे डिसाइड कर सकते हैं।
जी।
तो अगर एसएलए ब्रीच हुआ, जैसे ही एसएलए ब्रीच होगा तो केस एस्केलेट हो जाएगा।
हम्म।
मतलब अगर हम बोल रहे हैं कि अगर हमारे पास कोई अर्जेंट प्रायोरिटी का केस आएगा तो उसको हम तीन घंटे में रिजॉल्व करेंगे। ठीक है, तो अगर वो तीन घंटे में रिजॉल्व नहीं हुआ, इसका मतलब उसका एसएलए ब्रीच हो गया है, क्योंकि वो तीन घंटे में रिजॉल्व नहीं हुआ।
जी। हम्म, जी।
ठीक है, तो जैसे ही वो तीन घंटे में रिजॉल्व नहीं हुआ है तो वो एस्केलेट हो जाएगा। और किसको एस्केलेट होगा? जो हमारे हायर अथॉरिटी होगी, जो हमारी हायर मैनेजमेंट होगी, वो उसको एस्केलेट हो जाता है।
जी। ठीक।
ठीक है, एस्केलेशन का मतलब ही यही है कि अगर नीचे वाले किसी बंदे ने गड़बड़ कर दिया है तो ऊपर वाले बंदे तक शिकायत कर देना।
हम्म।
सीधा सीधे अगर शब्दों में बोला जाए तो शिकायत करना एस्केलेशन है।
हम्म, जी ठीक।
ठीक है, तो वही है। तो अब कभी कभी क्या होता है कि जरूरी नहीं है कि अगर हमने बोला है कि तीन घंटे में रिजॉल्व करेंगे केस तो तीन घंटे में ही रिजॉल्व हो रहा है। क्योंकि होता क्या है कि कुछ चीजें हमने कस्टमर से मांगी हैं और वेट कर रहे हैं कि कस्टमर हमको दे, कब हमको कस्टमर दे, कब हम आगे काम करें।
जी।
उस केस में एस्केलेशन नहीं होता है। तो जो हम case escalation रूल्स बनाते हैं वो हम बहुत ही सोच समझ के बनाते हैं, और उसमें डिसाइड करना पड़ता है हमें कि केस एस्केलेट हमें किसके बेस पे करना है।
हम्म।
ठीक है, हम टोटल तीन घंटे की बात कर रहे हैं या हम उसकी बात कर रहे हैं कि अगर तीन घंटे में केस मॉडिफाई नहीं हुआ है तो उसकी बात कर रहे हैं।
जी।
और अगर तीन घंटे के बाद केस मॉडिफाई हो गया है, कस्टमर को कम्युनिकेशन भेज दिया गया है, कस्टमर से रिस्पॉन्स मांग ली गई है, तो फिर हमें एस्केलेट नहीं करना है।
जी।
ठीक है, तो वो डिपेंड करता है रिक्वायरमेंट पे, और ये रिक्वायरमेंट अगेन फिर से बिजनेस की तरफ से ही आती है कि case escalation की कि मतलब क्या क्राइटेरिया होगा जिसके बेस पे वो केस एस्केलेट करेंगे।
हम्म, जी।
ठीक है, हम्म, तो वही हम यहाँ पे देखने वाले हैं कि अगर हमारे पास कोई केस आया salesforce में, ठीक है, अभी जो हम करने वाले हैं हम बेस्ड ऑन प्रायोरिटी करने वाले हैं। ठीक है, बेस्ड ऑन केस प्रायोरिटी।
जी।
हम इसको क्लियर कर दे रहे हैं कि जो हमारा क्राइटेरिया होगा वो होगा केस की प्रायोरिटी के बेस पे हम एस्केलेशन करेंगे।
हम्म,
ठीक है, तो वो क्या कह रहा है कि अगर केस क्रिएट हुआ, check the priority, urgent, high, medium, low, ये हमारी प्रायोरिटी है। ठीक है, हमारी केस प्रायोरिटी में हालाँकि अर्जेंट की कोई वैल्यू नहीं है, बट हमने फिर भी ऐड कर दिया।
जी।
ठीक,
जी।
अब ये क्या कह रहा है कि अगर केस की प्रायोरिटी अर्जेंट है तो जो रिस्पॉन्स है वन आवर कस्टमर को रिस्पॉन्स चला जाना चाहिए।
हम्म।
और अगर कस्टमर को रिस्पांस विद इन वन आवर नहीं गया तो एस्केलेट हो जाएगा टायर वन सपोर्ट क्यू को। और ये ये जो बंदे हैं ये एक्चुअल में हाई लेवल बंदे होते हैं जो ऐसे नॉर्मल केसेस में नहीं आते हैं, इनकी एक्सपर्टीज होती है और वो उस एक्सपर्टीज पे ही आएंगे।
जी।
उसके बाद अगर केस की प्रायोरिटी अर्जेंट नहीं है, केस की प्रायोरिटी हाई है, तो जो हमारा टाइम है वो विद इन, मतलब जो हमारे कस्टमर को जो रिस्पॉन्स भेजना है वो विद इन थ्री आवर्स भेजना है हमें उसको रिस्पॉन्स।
हम्म।
अगर हमने with in three hours response नहीं भेजा तो टायर टू सपोर्ट क्यू को एस्केलेट हो जाएगा केस।
जी।
इसी तरह मीडियम को रिस्पॉन्स रिस्पॉन्स टाइम आठ घंटे, लो को चौबीस घंटे।
जी।
ये रिस्पॉन्स टाइम की बात कर रहे हैं हम, केस रेजोल्यूशन की बात नहीं कर रहे हैं, हम रिस्पॉन्स टाइम की बात कर रहे हैं कि इस टाइम में कस्टमर को रिस्पॉन्स मिल जाना चाहिए।
हम्म।
और ये हम अपने ईमेल, जो हमारी केस ऑटो रिस्पॉन्स रूल की ईमेल जाती है कस्टमर को, उसमें हम ये लिख के देते हैं कि अगर प्रायोरिटी अर्जेंट है तो उसको लिख के देंगे कि you can expect our response within one hour, if अगर हाई है तो थ्री आवर्स, ये सब हम उसको लिख के देंगे जिससे कि उसको पता चले कि कब उसको रिस्पॉन्स मिलेगा।
हम्म। जी।
ठीक है, तो ये एक हाई लेवल जो हमारा है case escalation रूल, वो टोटल ये है कि ऐसे हमारा case escalation रूल काम करता है। एक सिंपल सी प्रायोरिटी के बेस पे हमने अ, इसको बनाया हुआ है, बट ये सिंपल से लेके कॉम्प्लेक्स भी हो सकता है case escalation रूल, जिसमें कई तरह की प्रायोरिटीज हो सकती हैं, कई तरह के क्राइटेरिया हो सकते हैं।
हम्म। जी।
ठीक है, तो ये हमारा जो आता है वो आता है case escalation rule. अगेन जैसे कि हमें केस के ऑटो रिस्पॉन्स रूल में, या फिर जैसे कि हमें केस के असाइनमेंट रूल में, या लीड के ऑटो रिस्पॉन्स रूल में, या लीड के असाइनमेंट रूल में हमें ईमेल टेम्पलेट चाहिए होता था, वैसे ही हमें एस्केलेशन रूल्स में भी ईमेल टेम्पलेट चाहिए होता है।
जी।
ठीक है, तो अब उसमें क्या है कि ये एक ईमेल टेम्पलेट है जो हमने पहले से बना रखा है, पता नहीं देखना पड़ेगा, बट बना रखा है, वो कुछ ऐसा दिखेगा, ईमेल आउटपुट उसका ऐसा दिखेगा।
जी।
ठीक है, तो ये ईमेल टेम्पलेट अब हमने बना ही रखी है, वो आ, इसको यूज कर सकते हो, चैट जीपीटी से बोल सकते हो, उसको टेम्पलेट दे देगा, वो दे देगा टेम्पलेट, कोई भी एक टेम्पलेट बना सकते हो।
जी।
वैसे salesforce का स्टैंडर्ड भी टेम्पलेट है। ठीक है, तो अगर हम case escalation की बात करें तो हम सबसे पहले हम केस ऑब्जेक्ट पे चलते हैं और जो हमारी प्रायोरिटी फील्ड है उसमें एक वैल्यू ऐड कर देते हैं अर्जेंट।
जी।
ठीक है, जो हमारी प्रायोरिटी फील्ड है उस पर एक वैल्यू ऐड कर देते हैं अर्जेंट। ठीक है, ये जो हमारी वैल्यू है इसको कर देते हैं अर्जेंट। ठीक,
जी।
ये होगा अर्जेंट।
हम्म, क्योंकि अर्जेंट हमारा जरूरी है, इसको रीऑर्डर भी कर देते हैं। रीऑर्डर, हम्म, टॉप पे इसको डाल दिया, डिफॉल्ट मीडियम, ठीक है। हम्म, तो हमारी प्रायोरिटी आ गई, उसमें अर्जेंट वैल्यू आ गई। अब हमें case escalation रूल्स लिखना है, तो हम उसके लिए क्या करेंगे, हम सर्च करेंगे एस्केलेशन, सॉरी एस्केलेशंस, हम सेटअप में सर्च करेंगे और मॉनिटरिंग के अंदर नहीं जाएंगे, हम जाएंगे case escalation रूल्स में, ठीक है।
जी। ओके।
यहाँ पे जाएंगे हम case escalation रूल्स में।
जी। हम्म।
अब यहाँ पे बाय डिफॉल्ट एक एस्केलेशन रूल्स था जो हमने कल शायद डीएक्टिवेट किया था पिछले क्लास में, ठीक है, जो कि एक्टिव होता है बाय डिफॉल्ट, और इसके अंदर कई सारे रूल एंट्रीज वगैरह होते हैं, बट हम अपना बनाएंगे, ठीक है।
हम्म, जी।
इसको बनाने से पहले अब हम वापस बात करते हैं Business Hours की। case escalation समझ में आ गया, ठीक है।
जी।
अब हमने यहाँ पे बोला कि केस की प्रायोरिटी है, केस की प्रायोरिटी के बेस पे अगर हाई, सॉरी हाई नहीं, अगर अर्जेंट है तो हम करेंगे वन आवर, अगर हाई है तो हम करेंगे थ्री आवर्स, अगर मीडियम है तो एट आवर्स, और अगर लो है तो ट्वेंटी फोर आवर्स। ये है हमारा एस्केलेशन मैट्रिक्स अभी के लिए, ठीक है।
जी।
अब सिनारियो कंसीडर करते हैं, ठीक है। Scenarios number one, number one जो सिनारियो है, Business Hours हमारे यही हैं, ठीक है। Business Hours हैं हमारे ये, यहाँ पे ले ले, इसको ले लो।
हम्म।
Business Hours जो हैं वो हमारे जो सेटअप है वो है ये, ठीक है।
हम्म,
सिनारियो वन, सिनारियो है कि केस क्रिएटेड, केस क्रिएट कब हुआ, two P M I S T with urgent priority,
हम्म।
ठीक है। Urgent priority two P M I S T पे क्रिएट हुआ, तो ये इसका एक विद इन वन आवर कितना होगा, three P M I S T.
हम्म,
ये Business Hours के अंदर है,
जी।
विद इन Business Hours मतलब कि उसको कस्टमर को इस पे काम करने की जरूरत है, एसएलए ब्रीच नहीं होगा, ठीक है।
हम्म।
दूसरा केस क्रिएट हुआ, केस क्रिएटेड कब क्रिएट हुआ, लेट्स से कि four P M I S T पे क्रिएट हुआ विद हाई प्रायोरिटी, ठीक है।
इसका टाइम कितना होगा, एसएलए टाइम कितना होगा? Four plus three seven P M I S T.
हाँ जी।
Seven P M ही होगा ना?
हाँ जी।
इसका एसएलए कितना है? थ्री है।
हाँ जी।
तो फोर प्लस थ्री कितना होगा?
सेवन।
तो कंफ्यूज क्यों बता रहे हो रहे हो?
नहीं वो भैया बिजनेस आवर में तो वो ब्रे- वो हो जाएगा ना, वो सिक्स तक है ना।
तो क्या हो जाएगा बिजनेस आवर्स में? तो अब क्या है कि दो टू आवर्स आज के काउंट होंगे, प्लस वन आवर टुमारो का काउंट होगा, कल का।
ओ हम्म हम्म
दो घंटे आज के काउंट होंगे और एक घंटे कल के। तो अगर वो आ, आज के छह बजे तक काम नहीं भी करके दे रहा है
हम्म,
तो भी चलेगा, लेकिन अगले दिन वो द, उसको दस A M I S T तक रिप्लाई करना ही पड़ेगा।
जी।
ठीक है।
हम्म
ये होता है बिजनेस आवर्स। यहाँ पे वो एसएलए बचाता है बिजनेस आवर्स, जब केस ऐसे ऑड टाइम पे क्रिएट होते हैं।
हम्म हम्म, जी।
ठीक है। अब अगर हम बात कर दें कि अगर कोई केस क्रिएट हुआ, case created at six P M, six six P M I S T with urgent priority,
हम्म।
इसका जो एसएलए होगा वो होगा seven P M I S T, अगर हम उस वैसे बात करें तो। ठीक है।
हाँ जी। जी।
बट ये एक्चुअली में not within not within business hours, ये बिजनेस आवर्स में नहीं है, तो इसका जो एक्चुअल एसएलए होगा वो होगा ten A M I S T tomorrow, उसके अगले वाला दिन जो भी होगा।
हम्म। जी। जी।
ठीक है। तो यहाँ पे ये बिजनेस आवर्स होते हैं वो काम आते हैं। अभी हम सिर्फ एस्केलेशंस की बात कर रहे हैं, बट एक्चुअल में बिजनेस आवर्स माइलस्टोन्स पे भी काम आते हैं। माइलस्टोन्स बहुत इंपॉर्टेंट चीज है केस मैनेजमेंट में। ठीक है।
जी।
माइलस्टोन होता है, उसका एक माइलस्टोन चलता रहता है प्रॉपर, ऐसे घड़ी सी होती है वो चलती रहती है, केस रिकॉर्ड पेज पे लगी होती है घड़ी सी, और वो चलती रहती है कि अच्छा तुम ये हाई प्रायोरिटी केस है, तुमको इतने घंटे में सॉल्व करना है, वो चलती रहती है।
जी।
तो वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है माइलस्टोन। माइलस्टोन में भी बिजनेस आवर्स बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, क्योंकि उस पर भी एसएलए होते हैं और वो एसएलए यहीं से डिटरमिन होंगे बिजनेस आवर्स से। तो ये कुछ सिनारियोज हैं जो हमें बिजनेस आवर्स को समझने में मदद करते हैं कि एक्चुअल में बिजनेस आवर्स कहाँ हेल्प कर रहे हैं।
हम्म। जी ठीक।
ठीक है। दूसरी चीज, हॉलीडेज डेफिनेटली हेल्प करती हैं। तो वो कुछ यहाँ पे इधर कहीं लगा होता है, वो घड़ी सी हरी हरी होती है, हरी लाल पीली, टाइम टू टाइम चेंज होती रहती है वो वो होती है।
जी।
अगर हम इसमें दिखाएँ कि केस माइलस्टोन्स, उसको हम नहीं पढ़ेंगे क्योंकि वो एडवांस कॉन्सेप्ट है, बट अगर केस माइलस्टोन्स की बात करो तो कुछ ऐसा होता है, ऐसा कुछ आता है, ये ऐसा कुछ होता रहता है।
हम्म।
ठीक है, अब ये कस्टम बनाया किसी ने या स्टैंडर्ड बस होता है ऐसा ही है, ऐसे ही घड़ी सी होती है, वो बताता रहता है।
जी ठीक।
ये कस्टम है, ये फॉर श्योर कस्टम बनाया किसी ने।
हम्म।
ये होता है, ये ये जो है ये क्लासिक में होता है, ऐसा क्लासिक में दिखता है।
हम्म।
ठीक है, लाइटनिंग वाला मुझे नहीं लगता किसी ने इम्प्लीमेंट भी किया है, तो हो सकता है लाइटनिंग का किसी ने इम्प्लीमेंट ना किया हो, क्योंकि ये क्लासिक का ही है। क्लास क्लासिक में ऐसा दिखता है, हाँ लाइटनिंग में शायद वो कुछ ऐसा दिखता है, ऐसे, हाँ ऐसे दिखता है।
जी।
ठीक है, तो ऐसे कुछ माइलस्टोन्स दिखते हैं, तो उस पे भी हमारा बिजनेस आवर्स हेल्प करता है हमको।
हम्म।
ठीक है, अब हम एस्केलेशन रूल्स की बात करते हैं। ये यहाँ तक क्लियर है सब कुछ?
हाँ जी।
ठीक है, अब हम पहले देख लेते हैं कि हमारे पास टेम्पलेट है कि नहीं, क्योंकि बिना टेम्पलेट के काम नहीं चलेगा। बिना टेम्पलेट के काम नहीं चलेगा। Case escalation, okay, E S C, ऐसे कैसे हो सकता है? केस ऑटो रिस्पॉन्स असाइनमेंट बनाया नहीं, हाँ, यहाँ कहाँ बना दिया, इधर बना दिया गया। हाँ, ये case escalation email template कल बनाई थी।
जी।
ठीक है, थर्टीन फेब को इसको बनाई थी। ये इसका फोल्डर चेंज नहीं किया था, तो इसका फोल्डर चेंज करना पड़ेगा हमें। बट देखोगे तो ये हमारी बनी हुई है case escalation. ठीक है, इसको एडिट करके पहले इसका फोल्डर चेंज कर देते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है, हमें अपने फोल्डर में रखना है इसको।
जी।
हम्म, हम्म, ठीक है, ये हमने फोल्डर चेंज कर दिया, ये हमारा ईमेल हमको हो गई।
हम्म।
हमारा case escalation क्या कह रहा है, ये कह रहा है कि क्यू चाहिए हमको, tier one support, tier two, tier three, tier four support, हमको क्यूज चाहिए चार केस ऑब्जेक्ट पे।
जी।
ठीक है, तो क्यू बनाएंगे हम, क्यू, क्यूज पे जाएंगे और न्यू क्लिक क्लिक करेंगे और डालेंगे टीयर वन सपोर्ट। ठीक है, ईमेल वगैरह हमें नहीं डालनी है फिलहाल अभी। ठीक है, और ऑब्जेक्ट हमारा केस होगा, यूजर्स भी हमें नहीं ऐड करने हैं, और इसको सेव किया।
जी। हम्म।
ये टीयर वन हो गया। ऐसे ही हमें tier two, tier three, tier four ऐसे बना लेने हैं। हम दो ही बनाएंगे, टीयर वन और टू।
जी।
और बस प्रैक्ट जो है आपको प्रैक्टिस करके इसको पूरा बनाना है सारे के सारे।
जी भैया।
ठीक है, यहाँ पे आएगा केस और इसको सेव कर दिया। तो हमारे पास जो एक्चुअल में दो हैं वो हमने कर दिया। ठीक है, जो हमारे पास एक्चुअल में दो हैं वो हमने कर दिया।
जी। हम्म,
ठीक, अब हम case escalation रूल्स पे आएंगे और न्यू पे क्लिक करेंगे और इसका नाम देंगे case escalation रूल।
एस्केलेशन रूल, ठीक है।
हम्म।
और इसमें हम इसका दे भी देते हैं pantherschools, क्योंकि वैसे एक टाइम पे एक ही एक्टिव होगा तो उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है हमको। इसको सेव किया और ये आ गया pantherschools case escalation,
हम्म।
ठीक है। एज यूजुअल जैसे हमने बात करी थी कि हमारा जो normal escalation sorry assignment rule हो या रिस्पॉन्स रूल हो, हमने देखा था कि उन सब में भी जो हमारे कॉमन चीज थी वो यही थी कि रूल होगा, हर एक रूल के अंदर एंट्रीज होंगी।
हम्म,
कॉमन चीज हमने यही देखी है। यहाँ पे भी रूल एक ही होगा, एक्टिव एट ए टाइम एक ही होगा, बट एंट्री कई सारी हो सकती हैं,
जी।
ठीक है। अब हम इस पे न्यू पे क्लिक करेंगे, न्यू पे क्लिक करेंगे, ऑर्डर इसका होगा वन, ठीक है। किस क्राइटेरिया पे चलेगा? हमारा क्राइटेरिया बहुत सिंपल है, केस की जो प्रायोरिटी है वो अगर अर्जेंट है, ठीक है, केस की प्रायोरिटी अगर अर्जेंट है।
जी।
अब ये इंपॉर्टेंट चीज है, ये जो दो नीचे के हैं ये इंपॉर्टेंट है। Specify the business hours criteria for this validation rules. तो ये कह रहा है कि आपको बिजनेस आवर्स स्पेसिफाई करने पड़ेंगे,
हम्म।
ठीक है। ये कह रहा है कि आपको बिजनेस आवर्स स्पेसिफाई करने पड़ेंगे,
हम्म।
ठीक।
जी।
तो इसके लिए अब बिजनेस आवर्स स्पेसिफाई कैसे करेंगे, हमारे पास ऑप्शन है। हम या तो कहते हैं कि बिजनेस आवर्स रहने दो, इग्नोर कर दो बिजनेस आवर्स को,
हम्म।
ठीक है। हमारे पास ऑप्शन है, हम उसको इग्नोर कर दें बिजनेस आवर्स को।
जी।
या फिर हमारे पास ऑप्शन ये है कि हम वही बिजनेस आवर्स लें जो केस ऑब्जेक्ट पे है,
हम्म।
ठीक है। या फिर हम कोई स्पेसिफिक बिजनेस आवर्स ऐड कर दें case escalation रूल्स के लिए।
जी।
बट बाय डिफॉल्ट हम क्या करते हैं, हम इसी को सेलेक्ट करते हैं, जो हमारा केस ऑब्जेक्ट पे बिजनेस आवर्स स्पेसिफाइड होगा हम उसी को सेलेक्ट करेंगे।
हम्म,
इससे ये होता है कि हमारा कोई प्रॉब्लम नहीं होता,
जी।
ठीक है। प्रॉब्लम इन द सेंस कि केस पे जो बिजनेस आवर्स है हम उसी चीज पे फोकस करेंगे, किसी और चीज पे फोकस नहीं करेंगे, तो कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी,
हम्म।
ठीक है।
जी।
ये चीज हमें आती है, ये हमारा जो है क्या कहते हैं केस पे, केस से केस से उठा लेते हैं, क्योंकि हम स्पेसिफिक नहीं कर सकते। हम अभी इंडिया के बिजनेस आवर्स ऐड कर दें तो यूएस वालों के लिए प्रॉब्लम होगी, यूएस के बिजनेस आवर्स ऐड कर दें तो इंडिया वालों के लिए प्रॉब्लम होगी, एस्केलेशंस आनी शुरू हो जाएंगी,
हाँ जी।
ठीक है। तो ये हम नहीं कर सकते, इसलिए हम क्या करेंगे,
हम्म,
हम यहाँ पे इसको जो बिजनेस आवर्स है उसको स्पेसिफाई जो केस पे वही ले लेंगे।
हम्म।
ठीक है।
जी।
अब ये क्या कह रहा है, specify how escalation times are set. ये तो बिजनेस आवर्स की बात हो गई हमारी। ये बोल रहा है कि एस्केलेशन टाइम्स कैसे सेट होगा। वो क्या कह रहा है, बेस्ड ऑन, ये कह रहा है when the case is created. कह रहा है जब केस क्रिएट हुआ है तब आपका एस्केलेशन शुरू होगा, एस्केलेशन के जो टाइम है वो जो है कम होने लगेगा। या फिर वो कह रहा है जब केस क्रिएट हो तब शुरू हो जाए और जैसे ही केस मॉडिफाई हो उसको डिसेबल कर दो। ठीक है।
जी।
या फिर based on last modification time.
हम्म।
तो अब तीनों में डिफरेंस है। पहला ये है, वो ये कह रहा है कि अगर इसको तीनों को अगर हम इसको ले लें यहाँ पे, इसकी डिस्कस इसकी बात करें, ऐसे नहीं चलेगा ऐसे, ठीक है। ये तीनों अलग अलग हैं, ठीक है। और इसका जो हेडिंग है वो है specify how each escalations are set. ठीक। हम्म, ये है हमारा। तो व्हेन केस इज क्रिएटेड, वो कह रहा है कि जैसे ही as soon as the case is created, जैसे ही केस क्रिएट होगा क्राइटेरिया मैच करेगा तो उसके घंटे शुरू हो जाएंगे।
जी।
ठीक है, लेकिन घंटे शुरू तो हो जाएंगे बट वो इसको जरूर ध्यान में रखेगा।
हम्म। ठीक।
अगर हमने ये सिलेक्ट कर रखा है तो इग्नोर कर दिया तो नहीं करेगा।
जी। हम्म।
ठीक है, तो ये हो जाएगा। ये क्या कह रहा है कि when the case is created and disable it after case is first modified. तो वो कह रहा है कि जैसे ही केस क्रिएट होगा, ठीक है, as soon as the case is created, escalation का जो टाइम है, एस्केलेशन टाइम्स, ठीक है, एस्केलेशन टाइम विल स्टार्ट, उसका टाइम स्टार्ट हो जाएगा, लेकिन एस्केलेशन टाइम बंद भी तब जब हो जाएगा जैसे ही केस को मॉडिफाई कर दिया गया, उसने कुछ भी चेंज कर दिया, भले ही स्टेटस प्रायोरिटी है, प्रायोरिटी अर्जेंट ही है, वो अर्जेंट ही होगी प्रायोरिटी, ठीक है, लेकिन अगर उसको मॉडिफाई कर दिया तो एस्केलेशन टाइम स्टॉप हो जाएगा।
हम्म। हम्म। जी। हम्म।
अब वो केस जो है क्या कहते हैं किसी भी रीजन से मॉडिफाई हो सकता है, हो सकता है किसी यूजर ने मॉडिफाई किया, हो सकता है किसी ऑटोमेशन प्रोसेस ने उसको मॉडिफाई किया है, ठीक है, ये हो सकता है।
जी।
दूसरा कह रहा है based on last modification time. तो वो क्या कह रहा है कि जब पहले केस क्रिएट होगा तो उसका केस का क्रिएशन डेट और लास्ट मॉडिफाइड डेट दोनों सेम होगा, है ना,
हम्म। हम्म।
सेम होता है ना,
जी।
कंफ्यूजन है।
लास्ट मॉडिफाई तो वो होता है भैया जब मतलब जो लास्ट चेंजेस होते हैं उसमें।
जब केस क्रिएट होगा या कोई रिकॉर्ड क्रिएट होता है,
हाँ।
जब कोई रिकॉर्ड क्रिएट होता है
जी।
तो उस समय केस का क्रिएटेड डेट और मॉडिफाइड डेट सेम होता है या नहीं होता?
हाँ सेम होता है भैया उस टाइम पे।
हाँ तो वही है, उस समय पे केस का मॉडिफाइड डेट और क्रिएटेड डेट सेम होगा।
जी।
तो वो क्या कह रहा है कि जब केस क्रिएट होगा तब उस समय तो शुरू हो ही जाएगा, लेकिन अगर मॉडिफाई हुआ, इसका एग्जाम्पल है, लेट से कि case created at one P M I S T, ठीक है,
हम्म हम्म हम्म। जी।
और केस मॉडिफाई हो गया, case escalation स्टार्ट हो गया, ठीक है, केस एस्केलेशन स्टार्टेड, और इसका मैक्सिमम टाइम होगा वो होगा four P M I S T.
जी। जी।
अगर तब तक केस मॉडिफाई या कुछ भी नहीं हुआ तो वो एस्केलेट कर देगा, ठीक है।
जी।
लेकिन अगर केस मॉडिफाई हो गया, case modified, case modified at let's say कि three P M I S T, ठीक है, अब ये क्या करेगा, फिर से केस एस्केलेट स्टार्ट हो जाएगा। अब नेक्स्ट एस्केलेशन टाइम कितना होगा, six P M I S T,
जी। हम्म,
ठीक है, क्योंकि हम कह रहे हैं कि based on case last modified, जैसे लास्ट मॉडिफाई के बेस पे वो एस्केलेशन बढ़ाता जाएगा,
जी। हम्म
ठीक है। उसने कहा एक बजे तुमने केस क्रिएट किया, अच्छा तुमने चार बजे अ, तीन बजे रिप्लाई दे दिया, पहले उसका चार बजे था टाइम, अब उसको मैं छह बजे कर देता हूँ बढ़ा के, ठीक है।
हम्म हम्म,
उसके बाद अगर फिर से केस मॉडिफाइड हो गया, case modified at let's say कि five P M I S T, ठीक है, अब केस एस्केलेशन फिर से स्टार्ट हो जाएगा।
जी।
अब इस बारी जो एस्केलेशन टाइम होगा वो होगा eleven A M I S T, क्योंकि बिजनेस आवर्स क्या कहते हैं, बिजनेस आवर्स कहते हैं कि छह बजे बंद हो जाएंगे business hours,
हम्म। ji.
business hours end at six P M. तो पाँच से छः एक घंटा हो गया, और दो घंटे दस, अ, नौ से दस, दस से ग्यारह, ये हो गए दो घंटे,
हाँ जी।
ठीक है। तो ऐसे ये वाला काम करता है।
हम्म
तो जब भी हम एस्केलेशन बनाते हैं तो हमें ये जानना जरूरी होता है कि हमारा एस्केलेशन शुरू कब होगा,
हम्म,
किसके बेस पे शुरू होगा। अगर हम ये चीज़ नहीं जानेंगे तो हम उस चीज़ को नहीं कर पाएंगे, ठीक है। तो हमें बिजनेस से ये चीज़ मान पूछनी बहुत जरूरी होती है कि आपका एस्केलेशन शुरू कब हो रहा है, क्या बेस, किस बेस पे शुरू होगा।
जी।
उनको एग्जाम्पल देना पड़ेगा तुम्हें
हम्म। ठीक,
कि ये एग्जाम्पल है, अगर आप इसमें से एग्जाम्पल के बेस पे आप बताओगे, जो बताओगे हम उसी एस्केलेशन को करेंगे, नहीं तो नहीं करेंगे, मतलब उसी के हिसाब से हम सेटअप कर देंगे,
जी।
ठीक है। ये हमारा होता है इस एस्केलेशन का जो भी एस्केलेशन की ऐसे काम करता है, ठीक है।
जी।
तो ये हो गया हमारा एस्केलेशन का। हाँ, तो हम यहाँ पे बात कर रहे थे एस्केलेशन की, तो हम कहेंगे व्हेन केस इज क्रिएटेड, जब केस क्रिएट हुआ है, ठीक है।
हम्म, हम्म,
एक क्राइटेरिया हम और लगाएंगे कि केस प्रायोरिटी अर्जेंट हो और स्टेटस न्यू हो, केस स्टेटस, केस स्टेटस, क्योंकि इसमें क्या है ना, इक्वल न्यू, ठीक है। दो चीजें इसमें एक्चुअली में देखनी है आगे, स्टेटस न्यू,
हम्म,
ठीक है। तो आप क्या करेगा, अगर हम लास्ट वाले ऑप्शन की बात करें, जो लास्ट वाला ऑप्शन था कि based on last modified time, ठीक है, अगर हम इसकी बात करें तो वो क्या करेगा, हर मॉडिफाइड के बाद क्राइटेरिया चेक करेगा,
जी। हम्म,
ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, जो case escalation रूल्स होते हैं या असाइनमेंट रूल होते हैं, वो हर मॉडिफिकेशन के बाद क्राइटेरिया चेक करते हैं,
जी।
ठीक है। अगर क्राइटेरिया मैच कर गया तो वो या असाइन कर देगा तुरंत तुरंत जो है, और अगर मैच कर दे तो एस्केलेट कर देगा, या तो या फिर एस्केलेशन एस्केलेशन को स्टार्ट कर देगा, ठीक है, डिपेंडिंग ऑन कि है क्या ये, ठीक।
जी। ठीक। जी।
तो ये हमारा यहाँ पे हो गया, तो हमने इसीलिए स्टेटस लगा दिया न्यू का, कि अगर हम लास्ट वाला भी चेंज करेंगे, सेलेक्ट करेंगे, तो हमारा जो होगा वो स्टेटस चेंज हो गया, तो फिर हमारा एस्केलेशन खत्म हो जाएगा, बंद हो जाएगा, ठीक है।
जी।
हम स्टेटस के बेस पे भी एस्केलेशन लगा सकते हैं।
हम्म,
तो ये हो गया हमारा। अब हम इसको सेव करेंगे तो अगर देखोगे तो ये बहुत ही, अभी यहाँ पे इसने ये नहीं बताया, इसने सिर्फ ये कहा कि ठीक है एस्केलेशन की ये एंट्री है, एक रूल था, रूल के अंदर हमने एस्केलेशन एंट्री बना, मतलब एक रूल था उसके अंदर हमें एक एंट्री बना दी।
जी।
अब एंट्री के अंदर एस्केलेशन एक्शंस, ठीक है, एस्केलेशन में क्या था, एस्केलेशन के अंदर रूल था, रूल के अंदर एक रूल एंट्री हो गई। अब रूल एंट्री के अंदर, क्योंकि अब एस्केलेशन हो गया, अब करना क्या है एस्केलेशन का, उसका एक्शन क्या होगा,
जी।
ठीक है, उसका एक्शन क्या होगा, तो वो चीज हमें अब यहाँ पे डालनी है, ठीक है, वो चीज हमें अब यहाँ पे डालनी है।
हम्म,
तो ये क्लियर है कि हम यहाँ पे क्या करने जा रहे हैं।
हाँ भैया, उसको टेम्पलेट वगैरह भेजेंगे ना, ईमेल।
हम्म, ठीक है, वो चीज है।
जी।
तो हम उस चीज को करने वाले हैं। तो हम क्या करेंगे, इसको न्यू पे क्लिक करेंगे। अब ईमेल भेजें, हम कुछ भी करें, तो जब हम न्यू पे क्लिक करते हैं तो ये हमारा होता है पूरा का पूरा जो बोलता है कि
हम्म,
कितने टाइम बाद चलेगा, एज ओवर हमारा क्या है, ये घंटे में होता है।
जी।
The number of hours which is within which a case should escalate if has not been closed.
हम्म,
अगर उसके अंदर क्लोज नहीं हुआ तो केस एस्केलेट होगा, ठीक है।
जी।
तो हम क्या, हमने क्या बोला, one one hour zero minutes या थर्टी मिनट्स, ठीक है।
हम्म,
उसके बाद मिनिमम, मतलब हम देखो हम मिनिमम थर्टी मिनट कर सकते हैं, उससे ज़्यादा नहीं कर सकते, उससे कम नहीं कर सकते।
जी। हम्म,
हम यहाँ पे ऐसे कर सकते हैं कि इसको जीरो कर दिया और बोल दिया थर्टी मिनट्स,
हम्म,
ठीक है, मिनिमम इतना कर सकते हैं।
जी। हम्म,
ऑटो रीअसाइन केसेस, किसको रीअसाइन करना है केसेस, एस्केलेट करना है हमें tier one tier one support को, तो हम क्यू पे जाएंगे, क्यू को असाइन करना है अब ये, ठीक है।
जी। जी।
इसको क्लिक किया और हमारा जो टीयर वन सपोर्ट है उसको सेलेक्ट कर लिया, ठीक।
हम्म, जी।
टीयर वन सपोर्ट को कौन नोटिफिकेशन टेम्पलेट जाएगा, नोटिफिकेशन जाएगा, वो ये है, ठीक है। यहाँ पे हमने टेम्पलेट जो बनाया है वो है case escalation email template,
जी।
ठीक है।
हम्म,
फिर वो यह कह रहा है कि क्या आपके पास कोई एडिशनल यूजर है जिसे आप नोटिफाई करना चाह रहे हो कि एस्केलेट हो चुका है केस,
हम्म, जी।
ठीक है। हो सकता है कि जब भी कोई केस एस्केलेट हो, कोई मैनेजर है या सीनियर मैनेजर है, वो जानना चाहता है, है कि कौन सा केस एस्केलेट हुआ है,
जी।
ठीक है। वो जानना चाहता है कि केस कौन सा एस्केलेट हुआ है, तो उसके केस में हम उस यहाँ पे यूजर को भी सिलेक्ट कर सकते हैं कि कौन सा यूजर है जिसको पता होना चाहिए कि कोई केस एस्केलेट हुआ है, क्योंकि केस एस्केलेट होना बड़ी बात होती है,
जी। ठीक।
ठीक है। तो यहाँ से हम हमने अपना यूजर सेलेक्ट किया, कोई भी हो सकता है यूजर, ठीक है।
हम्म,
फिर ये कह रहा है नोटिफाई द केस ओनर, जब केस एस्केलेट होता है तो जो बंदा केस पे काम कर रहा है उसको नोटिफिकेशन भेजना है या नहीं, कि हाँ भेजना है, उसको भी भेज दो, उसको भी पता चले कि केस एस्केलेट हो चुका है,
जी। हम्म,
ठीक है। ये हो गया, एंड then इसको कह दिया सेव।
हम्म,
तो ये जो हमारी है एंट्री, अगर हम इसकी बात करें थर्टी मिनट्स की एस्केलेशन की बात करें, तो ये हमारी है एंट्री, ठीक है।
जी। हम्म,
ऐसे हमारी एस्केलेशन। अब इसमें मल्टीपल एंट्रीज बना सकते हो ए, एक रूल्स के अंदर। ऐसा नहीं है कि एक रूल मतलब एक एंट्री के अंदर एक ही एक्शन होगा, मल्टीपल एक्शंस हो सकते हैं, जो कि यहाँ पे दिख रहा है।
जी।
मतलब ईमेल भेज दिया आ, आ, किसी यूजर को, दूसरे यूजर को मेल भेज दिया, क्योंकि मेल भेजने के अलावा कुछ ऑप्शन नहीं है हमारे पास, मेल ही भेज सकते हैं बस,
जी। हम्म,
ठीक है। तो इसमें मल्टीपल एक्शंस हो सकते हैं, आइडियली लोग करते नहीं हैं बट हो सकते हैं, ठीक है। तो आप अगर वापस जाओगे अपने एस्केलेशन रूल्स में तो वो कुछ ऐसा है।
जी।
अब इसको हम एक बारी यहाँ पे फिर से डिस्कस कर लेते हैं कि जो मेन एस्केलेशन रूल्स है वो कुछ ऐसा होगा। केस नीचे तो असाइनमेंट रूल है, ठीक है। यहाँ पे business Hours हो गया, case escalation रूल्स। तो कुछ ऐसा होता है, case escalation रूल्स होता है, ठीक है।
जी।
Case escalation रूल्स, इसके अंदर होता है तुम्हारा रूल एंट्रीज, जो कि कई सारी हो सकती हैं, और रूल एंट्रीज के अंदर होता है रूल एक्शंस या एस्केलेशन एक्शंस कह सकते हो,
हम्म। जी।
ठीक है। ये ऐसे तुम्हारा एस्केलेशन रूल्स काम करता है। अब एक एस्केलेशन रूल्स के अंदर मल्टीपल एंट्रीज हो सकती हैं, ठीक है, मल्टीपल एंट्रीज, एंड एक एंट्री के अंदर मल्टीपल एक्शंस हो सकते हैं,
जी।
ठीक है। ये होता है हमारा escalation actions, sorry escalation rules. अब इसमें वही सेम चीज यहाँ पे भी अप्लाई होती है। एक अगर कोई भी क्राइटेरिया मैच कर गया, ऑर्डर किस ऑर्डर में एग्जीक्यूट होगा वो होता है ये ऑर्डर। अगर एक कोई मैच कर गया तो ये दूसरे उसमें नहीं जाएगा, ठीक है।
जी।
जैसे कि इसका ये ऑर्डर है, एस्केलेशन रूल्स का ऑर्डर हो गया टू, क्राइटेरिया में हम दे देते हैं केस प्रायोरिटी, केस स्टेटस, दो चीजें, ठीक है। ये हो गया equal equal case priority is high, case status is new, ठीक है।
hmm,
Business Hours यूज करो व्हेन केस इज क्रिएटेड, और जैसे मॉडिफाई हो उसको डिसेबल कर दो, ठीक, एंड सेव।
जी।
ये था हमारा सेकेंड क्राइटेरिया एस्केलेशन रूल्स के अंदर।
हम्म।
क्राइटेरिया के अंदर एक्शन होगा, एज ओवर, इसको हम बोलेंगे थ्री आवर्स जीरो मिनट, ठीक है, थ्री आवर्स जीरो मिनट।
जी। जी।
असाइन किसको करना है, क्यू को, तो क्यू को असाइन करेंगे। हमारे यहाँ टीयर वन नहीं tier two support, notification template, वही सेम चीज़ हमारा है case escalation email template. हमें नहीं नोटिफाई करना किसी यूजर को, ओनर को जरूर नोटिफाई करना है।
जी।
एक चीज अगर देखोगे तो यहाँ पे ये कह रहा है कि एडिशनल ईमेल्स भी स्पेसिफाई कर सकते हो। तो अगर कोई ऐसा पर्सन है जो salesforce में जिसका यूजर नहीं है, उसका यहाँ पे ईमेल स्पेसिफाई करना हो तो वो कर सकते हो।
हम्म। हम्म।
जैसे मैंने कहा email to case panther schools at Gmail dot com,
हम्म।
ठीक है। अब जैसे ये कर दिया, ठीक है, email to case panther schools at Gmail dot com, तो ये क्या है कि ये एक्चुअल में इस ईमेल पे जाएगा।
हम्म।
अगर कोई और ईमेल है तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे क्या देखा, put each address in its own line, तो हम इंटर करके हम यहाँ पे दूसरा दे सकते हैं, ठीक है।
हम्म,
जैसे Engineering ki Pathshala
जी।
एट जी मेल डॉट कॉम, तो ऐसे हम पांच ईमेल डाल सकते हैं, अप टू फाइव ईमेल्स।
हम्म,
तो इनको भी नोटिफिकेशन जाएगा कि केस एस्केलेट हुआ है,
जी।
ठीक है, और इसको सेव कर दो।
अच्छा ये क्या कह रहा है, नोटिफिकेशन टेम्पलेट यू मस्ट, ठीक है, इसको सेलेक्ट करते हैं, मैंडेटरी कर दिया उसको। ओके, मैंडेटरी क्यों कर दिया ये भी बताते हैं। मैंडेटरी इसलिए कर दिया क्योंकि हमने यहाँ पे नोटिफाई ओनर और ये दोनों ईमेल सेलेक्ट करें। अगर नोटिफाई ओनर या इनमें से दोनों को हटा देंगे तो मैंडेटरी नहीं होगा।
जी ठीक।
अब इसको हम कर देते हैं सेव। तो अब ये हमारा जो एस्केलेशन रूल्स है दो एंट्रीज के साथ रेडी हो गया। यहाँ पे अगर देखो तो एस्केलेशन रूल्स के अंदर हमारी दो एंट्रीज आ गई और वो रेडी हो गया पूरी तरह से।
जी। हम्म,
अभी तक कोई डाउट या कुछ भी एस्केलेशन रूल्स में?
नहीं भी।
क्लियर है सब कुछ?
हाँ जी। हाँ जी।
अब इसको टेस्ट करते हैं। तो एक नया केस बना लेते हैं, ठीक है, एक नया केस बना लेते हैं। इसको इसी, इसको इसी केस को ले लेते हैं, इसको डिलीट कर देते हैं, डिलीट हो जाएगा, ठीक है। इसको डिलीट कर देते हैं इस केस को, और एक नया केस बनाते हैं न्यू, और स्टेटस न्यू है, प्रायोरिटी अर्जेंट कर देते हैं, केस ओरिजिन ईमेल है, और कॉन्टैक्ट सेलेक्ट कर लेते हैं कोई भी, हरियाणा लोवे, ठीक है, प्रोडक्ट इंटरेस्ट, ये सब हम दे देते हैं, सब्जेक्ट सीकिंग गाइडेंस, ये सब हो गया, ठीक है।
जी।
असाइन कर देंगे इसको एक्टिव असाइनमेंट रूल के थ्रू, और केस एक्स, case escalation rules हमारा ऑलरेडी एक्टिव है, ठीक है।
हम्म, जी।
और अब इसको सेव कर देंगे। अब क्योंकि हमारा case escalation rule urgent priority के लिए कह रहा है आधे घंटे में चलेगा, ठीक है, ऑटो रिस्पॉन्स रूल यहाँ पे चलता नहीं है जब हम मैनुअली क्रिएट करते हैं तो, ठीक है, वो हमने पहले भी डिस्कस किया हुआ है।
हम्म। जी। हाँ जी।
हाँ, तो अभी अर्जेंट है, अब एस्केलेशन रूल आधे घंटे में चलेगा और आधे घंटे तो हम बैठ के वेट करेंगे नहीं,
जी।
ठीक है। असाइन तो किया है उसने, बट आई थिंक उसको अर्जेंट प्रायोरिटी के लिए हमने कुछ किया ही नहीं है, तो इसलिए वो असाइन नहीं हुआ है, ओनर को ही है, ठीक है, कोई बात नहीं।
हम्म।
हाँ, अब अगर हमें ये देखना हो कि एस्केलेशन रूल्स कहाँ पे हैं, कितने टाइम पे चलेगा वो, पहले चीज़ तो अगर हम आधे घंटे बाद देखेंगे तो हमारे पास ईमेल आ चुकी होगी एक एस्केलेशन की।
हम्म। जी। ठीक।
दूसरी चीज़, अगर हमें देखना है, क्योंकि हम अभी कॉल पे नहीं देख सकते इसको, तो अगर हमें देखना है तो उसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम सर्च करेंगे केस एस्केलेशंस, और अंडर मॉनिटरिंग, इन्वायरमेंट्स के अंदर मॉनिटरिंग, मॉनिटरिंग के अंदर केस एस्केलेशंस,
हम्म। हम्म। जी।
इसको अगर क्लिक करोगे, ठीक है, अगर इसको क्लिक करोगे,
हम्म,
ठीक है, तो यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे क्या होगा कि ये कहेगा कि सर्च करो, कोई फिल्टर नहीं लगाना, ऐसे सर्च पे क्लिक कर दो।
जी।
तो यहाँ पे ये क्या दिखा रहा है, एस्केलेटेड एस्केलेट एट कितने बजे करेगा, टेन फिफ्टी वन पे।
जी।
हमारा जो केस क्रिएट हुआ था वो क्रिएट केस क्रिएट हुआ था, हमारा केस जो क्रिएट हुआ था वो क्रिएट हुआ था टेन ट्वेंटी वन पे।
जी। हम्म।
ठीक है, टेन ट्वेंटी वन पे केस क्रिएट हुआ था और थर्टी मिनट अगर ऐड किए जाएं तो टेन फिफ्टी वन होता है, इसलिए इसने टेन फिफ्टी वन पे एस्केलेट करेगा ये इसको।
जी। हम्म।
किस केस से रिलेटेड एस्केलेट करेगा, ठीक है,
हम्म।
किस केस से रिलेटेड एस्केलेट करेगा। उसके बाद कौन सी, सॉरी, कौन सा एस्केलेशन रूल है जो एक्टिव है, जो चला है, ठीक है, कौन सा एस्केलेशन रूल है जो एक्टिव है वो चला है, ठीक।
हम्म। जी। हम्म। हम्म।
उसके बाद रूल एंट्री,
हम्म।
कौन सा वाली एंट्री थी, हमारे पास दो थी इसमें, ये पहली एंट्री है,
हम्म, अर्जेंट वाले।
ठीक है। उसके बाद कितना action, thirty minutes, ignore business hours नहीं, इग्नोर नहीं करेगा, ठीक है।
जी।
एक नया केस अगर इसी केस को क्लोन किया जाए और इसकी प्रायोरिटी अर्जेंट की जगह हाई कर दी जाए और कुछ नहीं किया जाए, इसको सेव कर दिया जाए, तो देखोगे ये असाइनमेंट रूल से ये असाइन भी होगा, ठीक है, ऑटो रिस्पॉन्स रूल फिर भी नहीं चलेगा।
हम्म। हम्म। जी।
और अब अगर हम case escalation रूल्स में फिर से वापस जाके इसको सर्च पे क्लिक करें तो अब हमें यहाँ पे दो एंट्री दिखेंगी,
हम्म।
जो कि कह रहा है ये टेन ट्वेंटी थ्री पे ऐड हुआ था, अब ये वन ट्वेंटी थ्री पे एस्केलेट होगा क्योंकि टेन और प्लस थ्री होता है ग्यारह बारह एक,
हम्म। जी।
ठीक है, ग्यारह बारह तेरह,
जी। हम्म।
वो चीज़ है। तो वो चीज़ हमें यहाँ पे बहुत ध्यान से करनी है। तो ये हमारा केस एस्केलेशन रूल ऐसे काम करेगा। तो अब एक ईमेल जो आएगी वो आएगी दस बज के इक्यावन मिनट पे, एक ईमेल जो आएगी वो आएगी एक बज के तेईस मिनट पे केस एस्केलेशन की, ठीक है।
जी। हम्म,
तो केस एस्केलेशन रूल जो काम करता है वो ऐसे काम करता है, ठीक है।
जी।
और कोई डाउट अभी तक इसमें या कुछ भी?
नहीं, क्लियर है। क्लियर है भैया।
हम्म,
क्लियर है भैया।
क्लियर है सब कुछ?
जी, हाँ जी।